नमस्कार दोस्तों, सभी किसान भाइयों को राम राम। दोस्तों आज 12 मई 2023 दिन शुक्रवार। दोस्तों चलिए जान लेंगे दिल्ली आजादपुर मंडी में आज के आलू के क्या बाजार चले, मंडी में आलू की कितनी गाड़ियां हैं, आज के आलू के क्या बाजार हैं। दोस्तों ये जो भी रेट बताएंगे ये 50 किलो आलू की बोरी के रेट है। आलू चाहे लाल हो या सफ़ेद हो, नया हो, पुराना हो, छोटा हो, मोटा हो, कोई भी हो, ये 50 किलो का रेट होता है। चलिए जानते हैं भाई साहब से आज की क्या कुछ पोजीशन है, मंडी में क्या उठा पटक है, कितनी गाड़ी। सर जी नमस्कार जी।
नमस्कार राणा जी। नमस्कार जी।
हाँ जी भाई साहब जी, कितनी गाड़ियाँ हैं जी आज की, क्या पोजीशन है जी, कहाँ कहाँ के माल जी?
भाई साहब आज की गाड़ी टोटल जो है 114 है, जिसमें 51 गाड़ी कल की बैलेंस,
अच्छा जी, 51 कल की बैलेंस, ये तो
बहुत ज़्यादा बची कल, क्योंकि कल अराइवल थी 118 गाड़ी।
50% ही लगा लो जी, ये तो थोड़ा सा कम जी।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि गर्मी की वजह से ना सेल पे बहुत असर पड़ा हुआ है, कुछ अच्छे आलू भी नहीं आ रहे।
अच्छा जी, अच्छा जी,
तो इसमें राणा जी मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, हमारे जो लड़के रिपोर्टिंग करते हैं, जो लिस्ट बना के लाते हैं और सबको भेजते हैं, उसमें 114 गाड़ी टोटल है।
हाँ जी, हाँ जी, अच्छा जी,
आप इधर ज़रा नज़र घुमाएं, जिसमें 59 गाड़ी स्टोर है, 21 चिप्सोना है, 8 सूर्या, 9 नया, 4 शमशाबाद, 8 लाल, 1 जंगीराबाद, 3 संभल, 1 पंजाब।
हाँ जी, अच्छा जी,
एक पंजाब जो है ये कोठे वाली है, और 9 जो लिखा हुआ है नया लिखा हुआ है, 9 और 4 शमशाबाद, 13 और 1 ये 14 गाड़ी जो है ये डंप की है।
अच्छा जी, अच्छा जी, 14, हाँ जी, अच्छा जी,
इसको हम 100 गाड़ी स्टोर बोलेंगे।
100 गाड़ी,
हाँ जी, क्योंकि हम अभी तक जो है ना, मैंने 2-4 दिन से ये स्टडी करा कि मैंने कहा हम रिपोर्टिंग गलत कर रहे हैं, 45 गाड़ी स्टोर बता रहे हैं, 52 गाड़ी स्टोर बता रहे हैं, आज जैसे 59 गाड़ी स्टोर है।
हाँ जी, हाँ जी,
तो जो चिप्सोना, सूर्या ये आलू हैं, ये भी तो स्टोर से ही आए हुए हैं ना।
हाँ जी, हाँ, ये भी बड़ी सुंदर जानकारी जी है तो।
वो हाँ, वो अलग बात है कि हमारे लड़के इसको अलग करके लिखते हैं।
हाँ जी,
वो क्या करते हैं, जो अलीगढ़ गिलास मथुरा साइड से आलू आ रहे हैं उसको स्टोर में लिखते हैं, जो चंदोसी से आ रहे हैं उसको चिप्सोना में लिखते हैं, और सूर्या जो चंदोसी का उसको अलग करके सूर्या में लिख देते हैं।
हाँ जी, अच्छा जी, अच्छा जी,
है ये भी कोल्ड स्टोर।
अच्छा जी,
तो मैं किसान भाइयों को ये कहूँगा कि मतलब अभी तक आप सोचते होंगे पता नहीं 45 गाड़ी आ रही है स्टोर की, 50 आ रही है, 45-50 नहीं आ रही, ये 100 गाड़ी के आसपास रोज कोल्ड स्टोर की आ रही है।
अच्छा जी। चलो जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद जी बड़ी सुंदर जानकारी के लिए। और नीचे का तो बता दो जी, नीचे कितने हो गए ये माल सारा?
नीचे भी 11,500-12,000 पैकेट है।
अच्छा जी,
तो बाकी राणा जी ये है कि माल बढ़िया नहीं आ रहे।
हाँ जी,
अब 1-2 दिन से मैं सुन रहा हूँ, जो भी हमारे आड़ती भाई वीडियो बनाते हैं बहुत अच्छी जानकारी देते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि सेल कम है। मैं भी कह रहा हूँ सेल कम है।
हाँ जी,
10-20 रुपए का डाउनफॉल है, मैं भी कह रहा हूँ।
हाँ जी।
लेकिन मैं आपको एक जानकारी दूंगा अपने किसान भाइयों को भी, स्टोर मालिकों को भी, जो बढ़िया आलू है यहाँ पे माशाकोर क्वालिटी आलू है, उसका कोई मुद्दा नहीं है।
हाँ जी। हाँ जी। अच्छा जी।
मंडी में जो उतर रहे हैं या रुके हुए हैं वो सारे आलू 450, 425, 475 की रेंज के हैं।
अच्छा जी।
अभी मेरे पास एक लाट बिका, मैंने ढेरी भरी है, 575, 575 रुपये का आलू बेचा है कोल्ड का, 37 स्थान में, और 37 स्थान में 500 रुपये का भी है।
हाँ जी। अच्छा जी। अच्छा जी। अच्छा जी।
जो रुक रहे हैं वो 475, 500 रुपये वाले हैं, और जो बिक रहे हैं उसका कोई मुद्दा नहीं है।
हाँ जी। अच्छा जी।
जब से स्टोर चालू हुआ 20-25 दिन से, तब से शमशाबाद को अगर छोड़ दिया जाए, उसके तो 650-700 रुपये तक आलू बिक गए थे कोठे के।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
स्टोर अभी तक 600 रुपये, ज़्यादा से ज़्यादा 600 रुपये हाईएस्ट बिका। किसी दिन कोई 10 रुपये ऊपर लग गया तो अलग बात है।
अच्छा जी।
उस आलू के आज भी वही रेट है, 575, 600 रुपये आज भी रेट है, बढ़िया आलू।
अच्छा जी। बढ़िया माल के जी।
हाँ, हल्के आलू में मद्दा है, उसके 10, 20, 50 रुपये टूटे हुए हैं।
अच्छा जी। हाँ जी।
इस मंडी में थोड़ा हल्के की बिक्री कमज़ोर है।
हाँ जी।
एक मेरे पास ये स्टोर के दूसरा लाट आया हुआ 302, बहुत VIP आलू है।
हाँ जी।
ये मेरे पास एक कोठे की गाड़ी आई हुई है मेरठ साइड से, जो मेरे पास डेली आती है।
हाँ जी। अच्छा जी।
ये भी 520, 25, 30, 40 ऐसे बिक जाते हैं।
अच्छा जी।
ये ग्राहक इसी के लेने वाले हैं और रोज लेते हैं।
अच्छा जी।
और एक इनका आलू है ये कोठे का, इनकी भाई साहब की दिखाओ और इनसे बातचीत करना चाहो करो।
हाँ जी। हाँ जी। अच्छा जी।
ये मेरे ग्राहक हैं, इनको भी दिखा दो।
हाँ जी। हाँ जी।
ये इसी आलू के दीवाने हैं, रोज इस आलू को लेते हैं, लेकिन आज मुझे थोड़ा सा परेशान कर रहे हैं जी।
अच्छा जी। <laughs> रेट तड़वाने के चक्कर में थोड़ा।
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा जी।
बाकी ये गुल्ले हैं, गुल्ले 400, 425, 450, बम्पर जो है 300।
हाँ जी। अच्छा जी। चलिए आज बात करें जी, पहले सबसे पहले 3797 के रेट बताओ जी।
37 स्थान मैंने बताया आपको 575 रुपये का बेचा, बढ़िया लाट, आलू बहुत बढ़िया था।
अच्छा जी। अच्छा जी। और आज के ये तो वैसे हो गए बढ़िया वाले, और नीचे में कहाँ तक है जी है?
नीचे में जो पुखराज जिसको बोलते हैं, हाइब्रिड आलू बोलते हैं, उसकी पोजीशन 450 से 500 रुपये है।
हाँ जी। अच्छा जी।
और 302 आलू जो है ये भी 500, 525, 40 रुपये, 50 रुपये, जैसा ग्राहक लग जाए 500 से 550 रुपये में बिक जाते हैं।
हाँ जी। अच्छा जी। और जो बात करें जी चिप्स सोने के, कैसे मार्केटें चल रही, कहाँ कहाँ के, चारों तरफ के रेट बताओ जी।
देखो चिप्सोना जो अलीगढ़ ग्लास का आएगा उसकी पोजीशन है बढ़िया चिप्सोना की, क्योंकि वो सीधे आते हैं राणा जी कोल्ड से निकल के, ठीक है ना।
हाँ जी। हाँ जी। अच्छा जी।
सीधे का मतलब आप समझा देना अपना, मैं भी समझा देता हूँ, जो मेरे किसान तो जानते ही हैं।
हाँ जी।
सीधे का मतलब डायरेक्ट जो कोल्ड से सीधा कमर पे उठाया और गाड़ी में फेंक दिया, उसकी उस चिप्सोने की पोजीशन है 550 से 600 रुपये।
अच्छा जी। अच्छा जी।
एक आता है चंदोसी, बदायूं, वजीरगंज, ये सारे इलाके, बिसोली, यहाँ के जो कोई भी आलू है, चिप्सोना है, सूर्या है, वो पहले स्टोर की जो शेड होती है उसमें बनता है, कटता है, पूरी रात सूखता है, अगले दिन शाम को भराई होती है, फिर उसकी लोडिंग होती है, बहुत टॉप ग्रेडिंग बना के लाते हैं।
बिसौली। अच्छा जी। अच्छा जी।
उनके चिप्सोने के रेट है 650 से लेकर 700, 725 रुपये।
अच्छा जी।
और उनके जो सूर्या है वो 900, 925, 950 भी है और 800, 850 भी है।
अच्छा जी।
जैसा माल बना के लाएंगे, जैसी क्वालिटी बना के लाएंगे।
अच्छा जी।
तो ये तो है बिसोली चंदोसी के रेट।
अच्छा जी।
और जो हमारे अलीगढ़ साइड के रेट हैं वो चिप्सोना 550, 600, 625 रुपये।
अच्छा जी।
उनका सूर्या जो है वो समझ लो नीचे में 650, ऊपर में 700, 725।
देखो जी, बीज एक ही है जी और 200-250 रुपये तक का फर्क है जी।
देखो ऐसा राणा जी, जो बिसोली वाले कटवाते हैं उनका वजन भी सूखता है, लेबर भी लगती है, फर्क वहीं आ जाता है, कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा फर्क नहीं है।
अच्छा जी।
अगर अलीगढ़ वाले भी जब बरसातें होंगी ना जी, ये भी सुखा के भेजेंगे तो इनका 2-3 किलो तो वजन ही उड़ जाता है।
अच्छा जी।
फिर गुल्ला गोली निकलना है, फिर लेबर को पैसे देने हैं, सारी रात वहाँ पड़ा रहना, फिर भराई होनी, खर्चा बहुत आता है।
अच्छा जी।
जिसका कहते हैं ना दूध बिक जाए, दही जमाने की जरूरत नहीं है।
हाँ जी। जरूरत नहीं है जी।
तो ये दूध उनका बिक रहा है, दही तब जमाते हैं जब मजबूरी होती, चमासों के अंदर ये पटाखा मारता है आलू, गर्मी से हुम्मस से सड़ता है, टिकता नहीं है, तब उस दिन बना के बेचते हैं लोग।
हाँ जी। अच्छा जी। अच्छा जी।
तो हम इनको बोलते ही नहीं कि बनवा के भेजो, क्योंकि अभी इनका गीला बिकता है सीधा जी।
अच्छा। अच्छा जी। अच्छा, और जो बात करें जी आज पंजाब की, कितने आ रहा है जी पंजाब की?
पंजाब की 9 गाड़ी नए की है, एक आधी गाड़ी उसकी डंप की है।
अच्छा जी, पंजाब वालों के क्या रेट चल रहे हैं जो जलंधर वाले बढ़िया जी?
पंजाब जलंधर टॉप क्लास 500, 525 रुपये, नीचे में 450 रुपये।
अच्छा जी। अच्छा जी।
और बाकी होशियारपुर ऊना की कोई गाड़ी आ जाए तो उसकी पोजीशन भी अच्छी है, 400, 450 है।
अच्छा जी।
होशियारपुर वही है 300, 325, 3.5।
और जो डायमंड के रेट जी पंजाब वाले?
पंजाब का डायमंड आ जाए तो 550 रुपये बिक जाएगा टॉप क्लास।
अच्छा जी, और लाल की क्या पोजीशन चली जी अब लाल की LR?
लाल Rana ji बढ़िया टॉप क्लास 650 तो है ही है।
हाँ जी।
बाकी नीचे में जो साइज़ के हिसाब से है, जैसा साइज़ होगा कलर और ग्रेडिंग होगी, 600 भी है, 575 भी है, ऊपर 650 है इसका रेट LR जी।
हाँ जी। अच्छा जी। अच्छा, तो मेरी कल किसी एक बहुत जानकार बंदे से बात हुई, तो वो बात कह रहा था, उसने मेरे से बात करी कि इलेक्शन का दौर नहीं है जी, इलेक्शन का दौर है, जो इलेक्शन में लगने वाले हैं वो तो इलेक्शन में लग रहे, आलू अपनी स्पीड से फिर भी चल रहा, जो आलू का काम करने वाले हैं।
देखो कल जो वोटिंग हुई है यूपी के अंदर 11 तारीख में, मुझे लग रहा है जो ताज़ा राइवल 65 गाड़ी की वहाँ लोडिंग आई है, वो हो सकता है इलेक्शन का भी असर हो।
हाँ जी। हाँ जी। अच्छा जी।
ये तो 51 गाड़ी बैलेंस थी, वो मिला के 114-15 हो गई, नहीं तो जैसे वहाँ से 65 गाड़ी की लोडिंग हुई है और आज मंडी में बैलेंस मिला के मतलब 15-20 गाड़ी अगर बैलेंस होती तो 80-85 गाड़ी होती तो अपने आप रेट चढ़ जाते, जंप आ जाते।
हाँ जी। हाँ जी। उन्होंने एक मजेदार और बात बताई भी, कुछ इलाकों में आलू वाले, कुछ इलाकों में लोग जो है लोन लेते हैं कोऑपरेटिव बैंक वगैरह से, तो इन दिनों में मई के महीने में उनको रिकवरी करनी होती है, देना होता है जरूरी।
अच्छा जी, देखो लोन तो जो है वो कोल्ड वाले भी देते हैं, लेकिन कोल्ड वालों का जो लोन है ना किसान के ऊपर, वो कोई प्रेशर वाला लोन नहीं होता।
अच्छा जी। हाँ जी।
कोल्ड वाले को पता है कि जब ये आलू मेरे कोल्ड से निकालेंगे, चाहे जून में निकालें चाहे अक्टूबर में निकालें, वो ब्याज समेत उनका पैसा मिल जाना है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
अब कोऑपरेटिव बैंक का जो लोन है वो मुझे सिस्टम पता नहीं है, उनके ऊपर वो कैसा प्रेशर है और कैसे जमा कराना होता।
हाँ, उस प्रेशर के कारण भी जो है ना वो लोग कुछ आलू निकालते हैं जी, ये तभी अराइवल किया है कि मई के महीने में यह लोड रहेगा अभी मई के महीने में, जून।
मई में ऐसा होता है, स्टोर खुले हैं, कोल्ड स्टोर वालों ने बिल भी जमा कराने हैं। स्टार्टिंग के बिल जो बिजली के बहुत मोटे आते हैं, 2-2 4-4 5-5 लाख के बिल आते हैं स्टोर की कैपेसिटी के हिसाब से।
हाँ जी। अच्छा जी। अच्छा जी। अच्छा।
तो बाकी राणा जी चीज़ ये बेचने वाली है। देखो 1000 रुपया मंडी में रेट हो तब भी आलू आता है, और जब 200 रुपया रेट हो तब भी आता है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो हर बंदे की अपनी अपनी सोच है और आलू आता रहेगा और आना भी चाहिए।
और देखा जाए सबसे सस्ता सौदा है जी ये, क्योंकि सब्जी कोई भी लेंगे उसमें आलू डालना पड़ेगा।
सबसे सस्ता सौदा है। जी जी जी।
आलू जो है गरीब बंदे का ऐसा सौदा है, हर बंदा खाएगा।
बाकी किसान भाइयों को चाहिए कि अपना आलू को बिल्कुल पकड़ ना बनाएं, अपने हिसाब से अपनी कैलकुलेशन करके आपके पास कितना आलू है उस हिसाब से एक रेशो बना के 6 महीने का टाइम है उसमें डिवाइड करके उसको बेचते चले, क्योंकि जो फ्यूचर है कल को कुदरत कुछ भी कर दे, है ना।
अच्छा जी। हाँ जी। कुछ भी कर दे जी।
6 महीने के अंदर कोई बम फट जाए, बाढ़ आ जाए। अब बेमौसमी बारिशें आई थी, अब कल के परसों मैंने मनाली की जो अटल टनल है उसके बाद इतनी भारी बर्फबारी हुई है, मई महीने में कहाँ सुनने में आती थी ये चीज़ें।
हाँ जी। हाँ जी।
तो ये प्राकृतिक आपदा है, वो कोई आ जाए कोई चमत्कार कर दे तो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन फिलहाल अभी कोई इतना बढ़िया फ्यूचर नहीं नज़र आ रहा, तो इसको बेचते जाना चाहिए आलू।
चलो जी, देखते हैं जी। धन्यवाद सर जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी।
धन्यवाद।
दोस्तों ये भाई साहब की दुकान का एड्रेस है, इनका कॉन्टैक्ट नंबर, इनका 12 महीने दोस्तों आलू का ही काम है जी।